डिलीवरी के 1 घंटे बाद क्या होता है? क्या आप जानते हैं हम सभी गर्भावस्था में pregnancy में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, नॉर्मल डिलीवरी के लिए क्या करना है, डिलीवरी से पहले क्या करना है, इन्हीं चीज़ों की जानकारी रखते हैं। मगर डिलीवरी के तुरंत बाद क्या होता है और आपको क्या चीज़ें करनी चाहिए, इसकी जानकारी भी आपको pregnancy में ही होना बहुत ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Baby Care Family पर। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली, तो वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक ज़रूर देखिएगा। जैसे ही आप बच्चे को जन्म दे देते हैं तो आपके शरीर से बच्चा बाहर आ जाता है, जिसके बाद आपका शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोरी होती है। अगर आपकी डिलीवरी नॉर्मल हुई हो और आपकी डिलीवरी में ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आई हो तो आपका जो डिस्चार्ज है वो 1 घंटे या 2 घंटे के अंदर अंदर हो जाता है। कई बार महिलाओं को चलने में दिक्कत आती है, उन्हें चक्कर जैसा आता है, तो हो सकता है आपको 3 घंटे में भी डिस्चार्ज मिले। अगर जब आपने बेबी को बर्थ दे दिया है तो उसके बाद सबसे पहला काम होता है बच्चे को दूध पिलाना। मगर कई बार जैसे आप पहली बार माँ बनी हो तो ब्रेस्ट मिल्क बनता नहीं है और दूध सही से आता नहीं, जिसकी वजह से आप breastfeeding नहीं करवा पाती। इसलिए आपको पता होना चाहिए कि डिलीवरी से पहले आपको अपनी ब्रेस्ट की भी हल्की हल्की मसाज करनी चाहिए, ताकि डिलीवरी के बाद आपको ब्रेस्ट मिल्क आने में ज़्यादा तकलीफ़ का सामना ना करना पड़े। अगर आप बेबी के आने के बाद भी आपका ब्रेस्ट मिल्क नहीं आ रहा, आपको अपने निपल्स को दबाना है और देखना है कि उसमें से पानी जैसा या मिल्क जैसा आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर नहीं आता तो आपको आपके ब्रेस्ट की मसाज करनी है, हल्के हल्के गोलाई में अपने निपल्स की मसाज करनी है और उस पर हल्का हल्का ऑयल लगाना है। जब आप ऐसा करेंगे तो इससे आपकी जो नसें हैं ब्रेस्ट की वो खुलती हैं, जिसकी वजह से उनमें दूध आना शुरू होता है। बहुत बार महिलाओं को शुरुआत में दूध नहीं बनता, जिसकी वजह से वो बच्चे को पिलाना बंद कर देती हैं या कोशिश करना ही बंद कर देती हैं, जिसके बाद उन्हें ब्रेस्ट मिल्क नहीं बनता। मगर अगर आपको 10 दिन हो जाएं या 15 दिन हो जाएं और ब्रेस्ट मिल्क ना बने, तब भी आपको कोशिश करनी नहीं छोड़नी चाहिए। अपने बच्चे को अपने ब्रेस्ट पे ज़रूर लगाना चाहिए। जितना ज़्यादा बच्चा ब्रेस्ट पे लगता है, breastfeeding करता है, सक करता है, उतना ही आपकी जो नसें हैं वो खुलती हैं और ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई अच्छे से बनती है। मेरा खुद का अपना एक्सपीरियंस है, जब मेरी बेटी हुई थी तो मेरा जो ब्रेस्ट मिल्क है 15 या 20 दिन बाद सही से बनना शुरू हुआ था। शुरुआत के 2 से 3 दिनों में कुछ भी नहीं आता था, पानी जैसा भी नहीं आता था। मगर मैंने अपने बच्चे को ब्रेस्ट पे लगाना नहीं छोड़ा और कंटिन्यू मसाज की और ऑयल लगाया, जिसकी वजह से ब्रेस्ट मिल्क बनना शुरू हुआ और ब्रेस्ट मिल्क 15 से 20 दिन के बाद अच्छे से प्रॉपरली आने लगा। इसलिए एक महिला को हारना नहीं चाहिए और कोशिश करते रहनी चाहिए। इसी के साथ आपको प्रोटीन डाइट अपने खाने में शामिल करनी है। प्रोटीन से भरपूर दालें आपको लेनी है, दूध और दूध से बने हुए प्रोडक्ट आपको लेने हैं। जितना ज़्यादा आप लिक्विड डाइट अपने खाने में शामिल करेंगे, उतना ही ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई बढ़ने में आपको मदद मिलेगी। हमारे ब्रेस्ट मिल्क में 80 परसेंट वाटर होता है, जिसके लिए आपके शरीर में पानी की कमी भी नहीं होनी चाहिए। डिलीवरी के बाद एक महिला को अदरक और अजवाइन का पानी एक से डेढ़ महीने तक लगातार सुबह और शाम पीना चाहिए। ऐसा करने से आपकी रिकवरी जल्दी होती है, साथ ही ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई बनने में भी आपको मदद मिलती है।
इसी के साथ।
साथ सौंफ, जीरा, अजवाइन, लहसुन, मेथी दाना, दाल, दलिया, हरी सब्जियाँ, घी, ड्राई फ्रूट्स चीज़ों का अगर आप सेवन करते हैं तो इससे भी आपके ब्रेस्ट मिल्क की जो सप्लाई है वो बढ़ती है। pregnancy के बाद खाए जाने वाले लड्डू, हलवा, इन सब का भी आपको सेवन करना चाहिए। बच्चे के लिए आपको अपने बैग में जो डिलीवरी बैग होता है उसमें बच्चे के लिए पहले से ही अच्छे से कपड़े रखने चाहिए। बच्चा जब बाहर आ जाता है तो उसके बाद बच्चे को कपड़े पहनाए जाते हैं। तो पहला कपड़ा बच्चे का कॉटन का होना चाहिए। उसके बाद आप मौसम के अकॉर्डिंग बच्चे के लिए बाहर से वुलन के कपड़े रख सकते हैं। उसके अकॉर्डिंग आप बच्चे के लिए बाहर से वुलन के कपड़े रख सकते हैं। बच्चे को उड़ाने के लिए एक सॉफ्ट सा ब्लैंकेट भी आपके पास ज़रूर होना चाहिए, चाहे मौसम गर्मियों का हो या सर्दियों का। इसी के साथ एक महिला को इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि डिलीवरी के बाद उन्हें भारी सामान बिल्कुल भी नहीं उठाना एक से डेढ़ महीने तक। इसी के साथ जब आप टॉयलेट करने जाएं तो वहाँ भी आपको ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है, ना ही आपको यूरिन पास करने में, ना ही आपको स्टूल पास करने में। अगर आप अधिक ज़ोर लगाते हैं तो इससे भी आपके जो शरीर के अंग हैं वो बाहर आने का खतरा रहता है। इसलिए आपको यूरिन पास करते वक्त या स्टूल पास करते वक्त ज़्यादा ज़ोर प्रेशर नहीं लगाना है। बच्चे को गोद में पकड़कर भी आपको ज़्यादा वॉक नहीं करनी चाहिए डिलीवरी के बाद एक महीने तक। अगर आप बच्चे को ज़्यादा पकड़ के वॉक करते हैं तो इससे भी शरीर पर प्रभाव पड़ता है, आपकी रिकवरी पर प्रभाव पड़ता है। जब तक बच्चे की गर्भनाल ना गिर जाए तब तक आपको अपने बच्चे को नहलाना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर गर्भनाल नहीं गिरी है और आपने बच्चे को नहला दिया और गीलेपन की वजह से बच्चे की गर्भनाल पक गई तो इससे शिशु को परेशानी हो सकती है, शिशु को कोई प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आपको जब तक गर्भनाल नहीं गिर जाए तब तक बच्चे को नहलाना नहीं है। बच्चे की मालिश कैसे करनी है, कैसे नहलाना चाहिए, कैसे कान साफ़ करने हैं, कैसे नोज़ साफ़ करनी है, कैसे नेल्स काटने हैं, कैसे पकड़ना है, कैसे सुलाना है, बच्चे को टमी टाइम कैसे देना है, कब कब बच्चे को breastfeeding करानी है, कब बच्चे को सुलाना है, कितने घंटे की नींद बच्चे को चाहिए, सभी चीज़ों की जानकारी एक महिला को पहले से ही रखनी बहुत ज़रूरी है। इससे जुड़े कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें फॉलो ज़रूर कीजिए। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि pregnancy और पेरेंटिंग से जुड़ी ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद।